नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल जिसका नाम है Kewal Exam. इसमें हम पीटी 2024 यानी यूपीएससी 2024 के लिए हम PT 365 को पढ़ रहे थे, जो विजन मैगजीन की आती है। करंट अफेयर को लेकर यह मैगजीन सबसे अच्छी मानी जाती है और अधिकांशतः देखा जाता है कि इससे क्वेश्चन कहीं बाहर नहीं जाता है। तो हमने पॉलिटी पूरा कंप्लीट कर दिया था, इकोनॉमिक्स का आधा पोर्शन हमने कंप्लीट किया था। उसी के आगे आज जो है ये सातवां जो इसका चैप्टर है वो कृषि से संबंधित है। कृषि को आप जानते हैं, इस समय 2019 के बाद से देखा गया है कि यूपीएससी में कृषि का जो टॉपिक होता है या करंट अफेयर्स का जो भी रहता है वो बहुत ज़्यादा हॉट टॉपिक बनते चला जा रहा है। तो उसी को आज हम देखने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करिए और अपना सुझाव देने के लिए कमेंट भी करिए और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा यह वीडियो अपने दोस्तों को शेयर भी करिए। चलिए प्रारंभ करते हैं और थोड़ा जल्दी देखेंगे, तेजी से हम लोग उसको पढ़ेंगे समझने की, और जहां मुझे लगेगा पूरा पढ़ना मैं उसको पढ़ के आपको बताऊंगा। चलिए, कृषि में पहला टॉपिक है भारत में उर्वरक क्षेत्र के बारे में है। हाल ही में आर्थिक मामले के मंत्रिमंडल समिति ने किसानों के लिए नवीन योजनाओं नवीन योजनाओं के एक विशेष पैकेज की मंजूरी दी है। इस पैकेज के तहत कुल परिव्यय जो होगा 3.70 लाख करोड़ रुपए का है। स्वीकृति योजना जो स्वीकृति योजना के प्रमुख बिंदुओं पर एक नजर देख लेते हैं। पीएम प्रमाण, पीएम प्रमाण जो है वो 2023-24 में 2023-24 के बजट में घोषित किया गया था। इस कार्यक्रम का उद्देश्य वैकल्पिक उर्वरकों और रासायनिक उर्वरकों के संतु, संतुलित उपयोग को बढ़ावा देने के लिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को प्रोत्साहन करना था। मतलब कि जो आप देखेंगे कि वैकल्पिक उर्वरक जो होंगे वो और रासायनिक उर्वरक को जो दोनों को इक्वल मतलब कि बढ़ावा देना है, पीएम प्रमाण में ये है। अब है गोबर धान योजना के बारे में। संयंत्रों से प्राप्त जैविक उर्वरकों के लिए बाजार विक, बाजार विकास सहायता हेतु स्वीकृति करना है। गोबर धन योजना को स्वच्छ भारत मिशन यानी ग्रामीण के तहत 2018 में शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य गांव की स्वच्छता पर सकारात्मक प्रभाव डालना और मवेशियों से उत्पन्न अपशिष्ट एवं अन्य जैविक जैविक अपशिष्टों से धन व ऊर्जा पैदा करना है। सल्फर लेपित यूरिया यानी कि यूरिया गोल्ड की शुरुआत मृदा में सल्फर की कमी को दूर करने और किसानों के लिए इनपुट लागत को कम करने करने हेतु पहली बार सल्फर लेपित यूरिया यानी यूरिया गोल्ड का उपयोग को शुरू किया गया है। यूरिया गोल्ड वर्तमान में उपयोग किए जाने वाले नीम लेपित यूरिया की तुलना में अधिक किफायती और दक्ष है।
सरकार ने यूरिया सब्सिडी योजना मार्च 2025 तक यानी अगले दो वर्ष के लिए बढ़ा दिया है। यह केंद्रीय क्षेत्रों की एक योजना है। इसका उद्देश्य 2025 और 26 तक आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए यूरिया के स्वदेशी उत्पादन को अधिक करना है। भारत में उर्वरक उद्योग देख लेते क्या है। यह आठ कोर उद्योग में से एक है। कुल उर्वरक खपत में यूरिया की हिस्सेदारी दो बटे तीन से अधिक है। यह भारत में पोटास की आवश्यकताओं को आयात के ज़रिए पूरा किया जाता है। उर्वरक में, उर्वरक को प्राथमिक, द्वितीय और सूक्ष्म तत्वों के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। प्राथमिक उर्वरक को पुनः मृदा में आपूर्ति किए जाने वाले पोषक तत्व के प्रकार के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। इसमें नाइट्रोजन युक्त उर्वरक urea, phosphatic urea, di ammonite phosphate और पोटास यानी कि म्यूरेट ऑफ़ पोटास आदि शामिल है। द्वितीय उर्वरक में कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फ़र शामिल होता है, जबकि सूक्ष्म पोषक तत्वों में आयरन, जिंक, बोरान और क्लोराइड अधिक शामिल होता है। अब भारत में उर्वरक क्षेत्र देख लेते हैं कौन। चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा उर्वरक उपभोक्ता कौन है? हमारा भारत है, ये ध्यान रखिएगा, सबसे ज्यादा चीन में उपयोग होता है। उर्वरकों का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक भारत है, जो उर्वरकों का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। विश्व में उर्वरक सामग्री के सबसे बड़े आयातकों में से एक है, ये ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन जो है फ्रेम यहीं से होते हैं, ये क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम होगा। वो पूछ लेगा कि इंडिया जो सबसे बड़ा उपभोक्ता उसका उर्वरकों का पहला ही हो जाएगा। फिर बोल देगा इंडिया सबसे बड़ा कहते उत्पादक है। फिर बोल देगा कि विश्व में उर्वरक सामग्री के सबसे बड़े सबसे बड़े आयातकों में से एक है। ऐसा कुछ क्वेश्चन बना सकता है। अब नया टॉपिक क्या है? फास्फोरस। पहले तो हमने यूरिया देख लिया था, अब फास्फोरस देख देखेंगे। कई सर्वेक्षणों और शोध यह दर्शाते हैं कि भारत को फास्फोरस प्राप्त करने की कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। अब उसके बाद देखेंगे अन्य संबंधित तथ्य देख लेते हैं। भारत विश्व में फास्फोरस का सबसे बड़ा आयातक है। इसका अधिकतर हिस्सा पश्चिमी अफ्रीका के कैडमियम से भरे भंडार में भंडार से आता है। इसे ध्यान रख लीजिए, भारत विश्व का सबसे बड़ा आयातक है। ये बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत विश्व में फास्फोरस का सबसे बड़ा आयातक है। इसका अधिकांश हिस्सा पश्चिमी अफ्रीका के कैडमियम से भरे भंडार से आता है। भारत में फास्फेट की चट्टान मुख्य रूप से केवल दो राज्यों, राजस्थान और मध्य प्रदेश में पाई जाती है। ये जो बेसिक है, कई बार आपने क्वेश्चन देखे होंगे। मुख्य निक्षेपक प्रायद्वीपीय भारत के मध्य भाग में भी होता है, जैसे ललितपुर उत्तर प्रदेश, मसूरी अभिनति और कार्डनम बेसन यानी आंध्र प्रदेश आदि। फास्फेर फास्फोरस के उपलब्धता को लेकर चिंताएँ क्या हैं? अधिकांश स्थानों पर फास्फोरस कैडमियम के साथ मौजूद होता है। कैडमियम एक भारी धातु है जिसे अलग करना एक महँगी प्रक्रिया है। मोरक्को, पश्चिमी सहारा यानी गैर स्वशासी राज्य क्षेत्र, चीन, अल्जीरिया जैसे कुछ ही देशों में फास्फोरस की अधिकतर वैश्विक भंडारण का नियंत्रण होना एक प्रमुख भू राजनीतिक चिंताओं का विषय है। फास्फोरस के हानिकारक प्रभाव क्या है ये देख लेते हैं। अधिकांश फास्फोरस कृषि अपवाह के रूप में और सीवेज के माध्यम से सीधे जल के निकाय में पहुँच जाते हैं। इससे विषैल युक्त शैवालों में वृद्धि होने लगती है। अक्सर कैडमियम युक्त उर्वरकों को मिट्टी में डाला जाता है। इन्हें फसलें इन्हें अवशोषित कर लेती हैं। जब मनुष्य ऐसी फसलों को खाता है तो उसके शरीर उसके तो इससे उसके शरीर में इसका जैविक संचय होने लगता है जो हृदय रोग का वृद्धि करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद है फास्फोरस की कमी को दूर करने के लिए क्या-क्या उपाय किए गए हैं। परिशुद्धिकरण कृषि के माध्यम से रासायनिक उर्वरकों का उपयोग करना, कम इनपुट वाले कृषि पारिस्थितिक दृष्टिकोण को अपनाना, शहरी सीवेज से फास्फोरस, फास्फोरस प्राप्त करना। अब उसके बाद देखेंगे हम लोग लघु सिंचाई के बारे में देखने जा रहे हैं। हाल ही में जल शक्ति मंत्रालय ने लघु सिंचाई योजना पर छठी, छठी गणना रिपोर्ट जारी की है। लघु सिंचाई रिपोर्ट लघु सिंचाई योजना की पहली गणना के संदर्भ में उन्नीस सौ छियासी और सत्तासी के साथ के साथ की गई थी। इस गणना की रिपोर्ट नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में प्रकाशित हुई थी। ये पहली है और छठी अभी हाल ही में निकाली गई है, ध्यान रखिएगा। ये छठी है और ये पहली कब 1986 में निकाली गई थी। उसके बाद देखेंगे हम लोग कि लघु सिंचाई के बारे में देख लेते हैं वर्गीकरण। भारत में सिंचाई परियोजना को तीन श्रेणियों में अर्थात प्रमुख, मध्यम और लघु सिंचाई में वर्गीकृत किया गया। प्रमुख सिंचाई परियोजना में 10,000 हेक्टेयर से अधिक का कृषि योग्य कृषि योग्य कमान क्षेत्र है। कृषि योग्य कमान क्षेत्र वो होता है यह किसी सिंचाई योजना के तहत भौतिक रूप से सिंचित और खेती के लिए उपयुक्त क्षेत्र होता है। मध्यम सिंचाई परियोजना यह 2000 हेक्टेयर से अधिक लेकिन 10,000 हेक्टेयर से कम के कृषि योग्य काम क्षेत्र में आता है। लघु सिंचाई परियोजना के क्या होती है? यह 2000 हेक्टेयर या उससे कम का जो प्रमुख सिंचाई परियोजनाओं में आता है, तो कृषि योग्य काम में कमान में आता है। स्रोत क्या होता है? लघु सिंचाई परियोजना में सतही और भूजल दोनों तरह के जल स्रोतों को शामिल किया जाता है। वहीं प्रमुख तथा मध्यम परियोजनाओं में अधिकतर सतही जल संसाधनों का दोहन होता है। तो लघु सिंचाई में क्या होता है? इसमें जल जो मतलब कि भूजल और सतह दोनों का यूज होता है, लेकिन प्रमुख और मध्यम परियोजना होती है यानी दस हजार के ऊपर हेक्टेयर के ऊपर की यानी कि प्रमुख परियोजना और दो हजार से अधिक और दस हजार हेक्टेयर के मध्य की जो कृषि योग्य काम में जो भूमि आती है उसमें सतही जल का ही संसाधनों का दोहन होता है।
इसमें जो भूमिगत जल होता है उनका उपयोग नहीं होता है। लघु सिंचाई क्षेत्र संबंधित योजनाएँ समग्र रूप से राज्य सरकार द्वारा क्रियान्वित की जाती है। इसके अतिरिक्त राज्य की स्वयं की राज्य विशिष्ट लघु सिंचाई परियोजना होती है। लघु सिंचाई सांख्यिकी का युक्तिकरण देख लेते हैं। इसकी शुरुआत 1987 से 88 में की गई है। यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है। हालाँकि यह योजना बाद में केंद्र क्षेत्रीय की एक योजना जल संसाधन सूचना प्रणाली का विकास का हिस्सा बन गई है। अब देखेंगे सीधा लघु सिंचाई योजना की श्रेणी देख लेते हैं। एक भूमि भूजल श्रेणी होती है, इसमें कुआँ, बोरवेल, कम गहराई वाले ट्यूबवेल, मध्यम गहराई वाले ट्यूबवेल और अत्यधिक गहराई वाले ट्यूबवेल शामिल होते हैं। सतही जो प्रवाह योजना में क्या होता है, इसके संरक्षण में सह, सह भूजल पुनर्भरण के लिए टैंक, चेक डैम और अन्य का इस्तेमाल किया जाता है। बाकी और इसमें कुछ नहीं है। इसकी रिपोर्ट देख लेते हैं। रिपोर्ट के प्रमुख बिंदुओं पर जल निकाय की पहली गणना, इसे छठी लघु सिंचाई परियोजना के सहयोग से किया गया है। गणना के संदर्भ में 2017-18 का इस्तेमाल किया गया। इसका उद्देश्य जल निकाय के लिए एक राष्ट्रीय डेटाबेस का विकास करना है। भारत में लघु सिंचाई योजना देश में छह सौ पंचानवे जिलों में छह सौ पंचानवे जिलों में तेईस दशमलव एक चार बिलियन मिलियन लघु सिंचाई परियोजनाएँ विद्यमान हैं। 94.8 लघु सिंचाई परियोजना भूजल आधारित है, जबकि शेष 5.2 सतही जल भूजल पर आधारित है। बस इतना ध्यान रखना है। फिर भी उत्तर प्रदेश में देख लें, उत्तर प्रदेश में सत्रह दशमलव दो प्रतिशत में सबसे अधिक लघु सिंचाई परियोजना है। इसके बाद महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु का नंबर आता है। हम्म, लघु सिंचाई योजनाओं में कुओं की हिस्सेदारी सबसे अधिक है। इसके बाद हम गहरे ट्यूबवेल, मध्यम गहरे ट्यूबवेल और गहरे ट्यूबवेल का इस्तेमाल करते हैं। पांचवी गणना की तुलना में छठी गणना लघु सिंचाई योजना को 1.24 मिलियन में वृद्धि दर्ज की गई है। लघु सिंचाई योजना का स्वामित्व 96.6 निजी स्वामित्व के अधीन है, जबकि 3.4% सार्वजनिक स्वामित्व के अधीन आता है। व्यक्तिगत स्वामित्व वाले सभी योजनाओं में से 18.1% स्वामित्व महिलाओं के पास है। योजनाओं का उपयोग 95% सिंचाई उपयोग में होता है। अब है भारतीय बीज सहकारी समिति लिमिटेड के बारे में। वर्ष 2023 में भारतीय बीज सहकारी समिति लिमिटेड की स्थापना हुई। इसका मकसद देश के प्रत्येक किसान को प्रमाणिक और वैकल्पिक, वैकल्पिक रूप से तैयार बीज का बीज उपलब्ध कराना है। उसके बाद देखेंगे भारतीय बीज सहकारी समिति लिमिटेड के बारे में देख लेते हैं। इसकी स्थापना बहु राज्य सहकारी सोसाइटी अधिनियम 2002 तथा 2000।
2002 के तहत 2023 में की गई है। इसे परंपरागत बीजों के संरक्षण, संवर्धन और अनुसंधान में मदद मिलेगा। परंपरागत बीजों बीज के संरक्षण कर उसमें आने वाली पीढ़ियों तक पहुंचना, पहुंचाना, पहुंचाया जाए, जिससे स्वास्थ्य पूर्वक अत्र फसल और सब्सिडी और सब्जियों के उत्पन्न निरंतर होते रहे और यह योजना काम करती रहे। इसमें निम्नलिखित संयुक्त रूप से प्रोत्साहित किया जाता है। भारतीय किसान उर्वरक लिमिटेड द्वारा कृषि कृषक भारतीय सहकारी लिमिटेड, भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन, राष्ट्रीय डेयरी विकास, राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम। गौरतलब है कि बी बी एस एस एल और अन्य सहकारी समितियां किसानों के कल्याण सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। अब बीज प्रमाणीकरण, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये साइंस टेक्स्ट से भी कहीं ना कहीं मैच कर जाता है क्योंकि जेनेटिक मॉडिफाइड चीज होती है। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के के साथ ही सीड ट्रेडेबिलिटी आर्थ आर्थेडिक्स एवं होलिस्टिक इन्वेस्टमेंट पोर्टल लॉन्च किया गया है। हम्म, बीज प्रमाण से संबंधित समस्याएं क्या क्या हैं वो देखते हैं। बीज प्रमाण की मांग संबंधित अनिश्चित मौजूद मौजूद है। साथ ही कम सेल्फ लाइफ लाइफ प्रमाण बीज केवल एक मौसम के लिए ही उपयोग होता है। अवसंरचना के कमी के कारण प्रमाणित बीज प्राप्त करने में कठिनाई आती है। बीज की गुणवत्ता को नियंत्रित करने के लिए प्रभावी निगरानी तंत्र का अभाव है। अन्य संबंधित तथ्य देख लेते क्या है। यह एक केंद्रीकृत ऑनलाइन प्रणाली है। इसे बीज उत्पादन, गुणवत्ता, बीज की पहचान और बीज के प्रमाण की चुनौतियों से निपटने के लिए डिजाइन किया गया है। इसके अंतर्गत क्यूआर कोड के माध्यम से बीजों की प्रामाणिकता का पता लगाया जाता है। यह पोर्टल राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के सहयोग से विकसित किया गया है। इसका विकास उत्तम बीज समृद्ध किसान थीम पर आधारित है। बाकी इसमें और कुछ नहीं है। अब है भारत में खाद्य भंडारण के बारे में देख लेते हैं। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सहकारी क्षेत्रों के विश्व की सबसे बड़ी अनाज भंडार योजना के लिए एक अंतर एक अंतर अंतर मंत्री मंत्रिमंडलीय समिति के गठन और और सशक्त करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है भारत में खाद्य भंडारण के लिए। उद्देश्य क्या है? इस इस योजना के निम्नलिखित उद्देश्य हैं, ये देख लेते हैं। खाद्य सुरक्षा को मजबूत करना, खाद्य बर्बादी को कम करना, किसानों को सशक्त करना। इसके साथ साथ इसके लिए प्राथमिक किसान साख समिति के स्तर पर गोदाम एवं कृषि अवसंरचना का निर्माण किया जाए। पैक्स राष्ट्र ग्रामीण स्तरीय सहकारी ऋण समिति है। ये राज्य स्तर तथा राज्य सहकारी बैंकों के शीर्ष नेतृत्व वाली त्रिस्तरीय सरकारी संरचनाओं में अंतिम कड़ी के रूप में कार्य करती है। पैक्स क्या है ये देख ले। किसानों के लिए कि, किसानों के लिए कृषि कार्यों के लिए अल्पकालीन एवं मध्यमकालीन के गुण के कृषि उत, कृषि ऋण उत्पाद उत्पादन करती है। इससे एवं इस कृषि से फसल चक्र के रूप में भी जाना जाता है। और इसमें ये सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। हम देख लेते हैं भारत में खाद्य प्रबंधन। कुल उत्पादन सरकारी आंकड़ों के मुताबिक देश भर में प्रति वर्ष इकतीस सौ टन लाख टन अनाज उत्पादित होता है। अनाज की खरीदारी के लिए सरकारी व्यवस्था देख लेते हैं। केंद्रीय केंद्रीय खाद्य प्रणाली केंद्रीय पुल में अनाज की खा अनाज की खरीद या सीधे या तो सीधे भारतीय निगम तथा द्वारा तथा राज्य सरकार को एजेंसियों के द्वारा की जाती है। हालाँकि सरकार, राज्य सरकार की ऐसी एजेंसियों को अनाज खरीद खरीदती है जिन्हें एफसीआई को सौंप दिया जाता है। विकेंद्रीकृत खरीद योजना, इस योजना के तहत 1997 से 1998 में शुरू किया गया था। इसके तहत अनाज की खरीद और वितरण का कार्य स्वयं राज्य सरकारें के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? राज्य सरकार के द्वारा। खाद्य का वितरण देख लेते हैं। केंद्र सरकार द्वारा एफसीआई के जारी खाद्यान्नों की खरीद, भंडार एवं परिवहन संबंधित क्रियाकलापों को देखा जाता है। इसके बाद राज्य सरकारों को खाद्यान्न का थोक आवंटन किया जाता है। लाभार्थियों के खाद्यान्न वितरण की जिम्मेदारी राज्य सरकार को सौंपी जाती है। इसके लिए राज्य सरकार निम्नलिखित कार्य करती है। राज्य के भीतर खाद्य आवंटन संबंधित कार्य, पात्र परिवारों की पहचान करना, राशन कार्ड जारी करना, उचित मूल्यों की दुकान पर कम काम काम काज की देखरेख करना। अब भारत में खाद्यान्न उत्पादन में निरंतर वृद्धि मिलियन टन में देख सकते हैं। 2015 में कितनी थी, अब धीरे धीरे बढ़ते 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 देख रहे हैं ये चार सौ तक ये पहुँच गई है, लगातार मतलब बढ़ रहा है। अब उसके बाद देखेंगे ये तिलहन है, ये दलहन है और ये जो है कुल खाद्यान्न से संबंधित है। अब भारत में खाद्य मुद्रास्फीति का प्रबंधन देख लेते क्या है। इसके बाद देखते कितना बचा हुआ है, तो नेक्स्ट वीडियो में स्वैप करेंगे। ये काफी है इसमें, देखते हैं जैसा होगा। पानी पीते रहिए, बीच बीच में गर्मियां आ गई हैं। भारत में खाद्य मुद्रास्फीति का प्रबंधन देख रहे हैं, देख रहे थे हम लोग। Indian Council for Research on International Economics Relations के अनुमान के अनुसार 2023 में अनाज निर्यात पर प्रतिबंध लगाने के से किसानों को कम से कम पैंतालीस हजार करोड़ रुपए की हानि हुई है। अन्य संबंधित तथ्य देख लेते हैं। खाद्य मुद्रास्फीति पर अंकुश लगाने के लिए सरकार ने खाद्य वस्तुओं के व्यापार पर प्रतिबंध लगा दिया और आपूर्ति बढ़ाने के लिए निर्यात कर लगा दिया, जिससे किसानों की आय में कमी आई है। सरकार द्वारा अपने अनाज के स्टॉक को बफर बाजार दर से काफी कम कीमत कीमत पर जारी करने से किसानों को अतिरिक्त पाँच सौ अड़तालीस रुपए प्रति क्विंटल की संभावना का नुकसान हुआ है। भारत में मुद्रास्फीति का मापन क्या होता है? थोक मूल्य सूचकांक पे होता है, एक, एक होता है कस्टमर कंज्यूमर के बेस पे। आइए देख लेते हैं वो सब क्या है। थोक मूल्य सूचकांक के तहत थोक के थोक कीमतों पर मुद्रास्फीति की माप जारी की जाती है, जबकि उपभोक्ता उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जो है खुदरा कीमतों पर जारी गणना की जाती है। अब जो है थोक मूल्य सूचकांक में केवल वस्तुओं के मूल्य में होने वाले परिवर्तन को ध्यान में रखा जाता है, जबकि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में वस्तु और सेवाओं के मूल्यों को ध्यान में रखा जाता है। इतना ध्यान रखिएगा कि थोक मूल्य में कहते हैं सेवाओं को नहीं जोड़ा जाता है, जबकि कंज्यूमर उपभोक्ता वाले में ये सेवाओं को जोड़ते हैं। डब्ल्यूपीआई में विनिर्मित विनिर्मित वस्तुओं को अधिक महत्व दिया जाता है, जबकि सीपीआई में खाद्य पदार्थों को अधिक महत्व दिया जाता है। वाणिज्यिक और उद्योग मंत्रालय में आर्थिक सलाहकार द्वारा डब्ल्यूपीआई जारी किया जाता है। सांख्यिकी और का, कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के तहत आने वाली राष्ट्रीय राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय अखिल भारतीय उपभोक्ता सूचकांक पर जारी की जाती है। अब है अखिल भारतीय उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। सबसे ज्यादा देखेंगे तो आप खाद्य एवं पेयजल पे हैं सबसे ज्यादा आप देखेंगे। उसके बाद देखेंगे विविध पे आ जाता है। अब उसके बाद विविध में सबसे ज्यादा है और इसमें कुछ नहीं है। भारत में खाद्य मुद्रास्फीति क्या है? अगस्त 2023 में खाद्य मुद्रास्फीति कितनी थी? 6.83 थी। खाद्य और उसके बाद और खाद्य मुद्रास्फीति कितनी हो गई? खुदरा सॉरी खुदरा मुद्रास्फीति कितनी थी? वो 6.83 थी। और खाद्य मुद्रास्फीति कितनी हो गई थी? 9.2 परसेंट हो गई थी। इसे साल दर साल यानी वाई ओ वाई के आधार पर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक द्वारा आ, आ, द्वारा मापा जाता है। वर्तमान खाद्य मुद्रास्फीति मुख्य रूप से टमाटर, प्याज, अनाज, गेहूं, चावल, मसाले एवं दूध और डेयरी उत्पाद की कीमत बढ़ने के कारण देखी गई है। गेहूं की कीमत में वृद्धि के लिए जिम्मेदार घरेलू कारकों में आंशिक रूप से हीट वेव्स तथा बेमौसम बारिश शामिल हैं, जबकि इन्हें खाद्य कारकों में रूस यूक्रेन युद्ध के कारण अंतर्राष्ट्रीय मूल्य में परिवर्तन शामिल है। भा, भारत में खाद्य मुद्रा।
अभी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें। अब मूल निगरानी में 22 अनिवार्य वस्तुएँ हैं, ये देख सकते हैं। खाद्य में क्या है, गेहूं, चावल और आटा है। उसके बाद दालों में क्या क्या है, चना, तुआर यानी उड़द का, आ, और उसके बाद देखेंगे अरहर, सॉरी उड़द मतलब तुअर मतलब अरहर होती है, मूंग और मसूर है। खाद्य तेल में आप देखेंगे सब है। सब्जियों में क्या है और चीनी में मतलब अन्य वस्तुओं में चीनी, गुड़, दूध, दही, चाय, नमक, ये सब है। तो ये सब देख लीजिएगा बस। उसके बाद क्या है, जलीय कृषि क्षेत्र के बारे में देखेंगे कि जलीय जो कृषि क्षेत्र है वो है, उनके बारे में देखेंगे। पहले सुर्खियां देख लेते क्या है। हाल ही में मत्स्य पालन, पशु और डेयरी मंत्रालय ने लोकसभा में तटीय तटीय जलीय कृषि प्रबंधन विधेयक 2023 पास किया। उसके बाद है अन्य संबंधित तथ्य देख लेते हैं। इस विधेयक का उद्देश्य तटीय जलीय कृषि प्रबंधन अधिनियम 2005 में संशोधन करना है। साथ ही इसके तहत आने वाले अपराधों को गैर अपराधीकरण करने का भी इसका उद्देश्य है। अब है भारत में मत्स्य पालन क्षेत्र देख लेते हैं। अंतर्देशीय यानी इनलैंड मछली उत्पादन में पहला स्थान है। फिर जलीय कृषि मछली उत्पादन में दूसरा स्थान है। कुल मिलाकर मछली उत्पादन में तीसरे स्थान पर भारत आता है। मछली और मत्स्य उत्पादन के निर्यात में चौथे नंबर पे आता है। उत्पादन तीसरे नंबर पे करता है और जो निर्यात करता है उसके लिए चौथे नंबर पे आता है। अब आगे देखेंगे 2005 में इस अधिनियम ने तटीय जलीय तटीय जल <coughs> कृषि के विनियमित करने के लिए सी ए ए की स्थापना की थी। इसका उद्देश्य ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देना और तटीय जलीय कृषि प्रबंधन की परिचालन प्रक्रियाओं को व्यवस्थित करना है। उसके बाद देखेंगे कि जलीय कृषि एक्वाकल्चर जो है समुद्री जल मछली, समुद्री शैवाल और अन्य जलीय प्रजातियों की खेती के लिए एक्वाकल्चर होते हैं। जैसे कि इसमें आप देखेंगे कि सब मट्स गेट्स जो है इसे नेट में आएंगे, पूरा यहाँ पर ऐसे नेट लगा लगा के अंदर से ही अंदर से आपको एक जगह यहाँ जोड़ देंगे और वहां से एक नेट जाल लगा देंगे बड़ा सा, तो सारी मछलियां इसमें आएंगी। तो उसी वो, वो जो पालन होता है, जो विशेष मछली होती है उनका पालन क्षेत्र ही बन जाता है। उसके बाद देखेंगे अधिनियम के मुख्य प्रावधान एवं बिंदु क्या क्या है। कि पहला है कि तटीय जलीय कृषि को बढ़ावा देना है, फिर इसके कुछ दायरे भी लाए गए हैं, फिर इसमें कुछ परिवर्तन भी किया है। सी ए की संरचना देख लेते हैं। इस विधेयक में मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय के एक प्रतिनिधि को सी ए ए के सदस्य के रूप में जोड़ा जाएगा। दायरे में वृद्धि, यह कानून अब उन सभी इकाइयों को भी विनियमित करने के दायरे में आता है जो समुद्री तट पर मछली पालन या उससे जुड़े किसी भी काम में लगे हैं। इन्हें तटीय जलीय कृषि इकाई कहते हैं। विस्तारित कार्य क्या है? विधेयक में में कहा गया है कि सी ए ए तटीय तटीय जलीय कृषि प्र, कृषि आदानों के विनियमित करेगा और जलीय कृषि यूनिट की निगरानी करेगा। बस इतना देखना था इसमें। अब अंतर्देशी मत्स्यकी देख लेते हैं। हाल ही में भारतीय अंतर्देशी जल में मछली उत्पादन मामले में चीन को पीछे छोड़ते हुए शीर्ष देश आ गया है। इसके साथ ही इसके साथ ही भारत मछली उत्पादन के मामले में दुनिया के दुनिया के शीर्ष तीन देशों में शामिल हो गया है। इसमें अंतर्देशी जल एवं मछली उत्पादन जो मतलब कि किसी सीमा के अंदर, मतलब कि एक उनका मान लीजिए किसी तालाब वालाब के रूप में इसमें बोला गया है कि ये जो है चीन को पिछाड़ते हुए शीर्ष देश में आ गया है। अब देखेंगे अंतर्देशी मत्स्य उत्पादन देखेंगे कि वर्ष 2000 के बाद से भारत में अंतर्देशी मत्स्य उत्पादन अब तक के अब तक के अपने उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है। उन्नीस सौ पंचानवे में कितना कम था मीट्रिक टन, और धीरे धीरे देखिए अंतर्देशी ये बढ़ रहा है। समुद्री अपने स्थिर पर है लेकिन थोड़ा थोड़ा वो भी बढ़ रहा है। अब है देश में, देश के भीतर स्थित नदी, झील, जलाशय, तालाब और जल निकायों में मछलियों के उत्पादन, प्रबंधन और संरक्षण को अंतर्देशी मत्स्यिकी कहा जाता है। इसमें क्या क्या आएंगे आप देखेंगे, नदी, झील, तालाब, ये सब आएंगे। इसमें जो है भारत जो है अभी वर्तमान में चीन को पिछड़ाते हुए प्रथम स्थान पर आ गया है और शीर्ष मछली उत्पादन जो पूरे मिला के मछली उत्पादन उसमें दुनिया के तीन देशों में आ गया है। यहाँ हम लोग ने देखा था ना ये पैराग्राफ, ये जो ये देखिए कुल मछली उत्पादन में भारत कौन से नंबर पे, तीसरे नंबर पे है और, और निर्यात करने में चौथे नंबर पे है। पह, अंतर्देशी में देखिए पहला स्थान है जो हमने अभी पढ़ा था। जलीय कृषि में देखेंगे तो वह जो आपका मछली उत्पादन में दूसरे स्थान पर आ जाता है। इसी के टाटा ऊपर थोड़ा से संबंधित था तो वो भी हो गया बात। अब देखेंगे कि यह मुख्यतः दो तरीकों दो तरीकों से किया जाता है, एक मछली पकड़ना और एक मछली पालन होता है, और उसमें और कुछ इंपॉर्टेंट इतना नहीं है। अब है पशु पशुधन क्षेत्रों के लिए क्रेडिट गारंटी योजना देख लेते हैं। हाल ही में पशुपालन एवं डेयरी विभाग ने पशुधन क्षेत्रों के लिए पहली क्रेडिट गारंटी योजना शुरू की है। हाँ, उसके बाद देखेंगे पशुपालन एवं डेयरी विभाग मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय के अंतर्गत आता है। अन्य संबंधित तथ्य देख लेते हैं क्या है। पशुपालन एवं डेयरी विभाग ने 750 करोड़ रुपए की credit guarantee guarantee fund trust की स्थापना की है। यह एमएसएमई को प्रदान किए जाने वाले ऋण के अधिकतम 25 प्रतिशत भाग और क्रेडिट गारंटी कवरेज प्रदान करता है। इसका उद्देश्य ऋण वितरण प्रणाली को मजबूत करना है। पशुपालन क्षेत्रों में समग्र संलग्न एमएसएमई को सुचारू रूप से ऋण प्राप्त करने के लिए सुविधा प्रदान करना है। यह योजना पशुपालन अवसंरचना विकास प्राधिकरण के अधीन होगी।
अब है A H I D F के बारे में देख लेते हैं। यह आत्मनिर्भर भारत प्रोत्साहन पैकेज के तहत केंद्रीय क्षेत्रों की एक योजना है। यह व्यक्तिगत उद्यमियों, निजी कंपनियों, पशु, लघु और मध्यम उद्यमियों, किसान उत्पादन संगठन तथा धारा आठ के अंतर्गत आने वाली कंपनियों की स्थापना करने के लिए निवेश को प्रोत्साहित करता है। इसके अंतर्गत निम्नलिखित शामिल है। दूध प्रसंस्करण है, मांस प्रसंस्करण है, उसके बाद देखेंगे पशु आहार संयंत्र है, नस्ल सुधार प्रौद्योगिकी है, पशु चिकित्सा एवं औषधि है और पशु फर्म के अपशिष्ट के से संबंधित है। इस योजना के अंतर्गत प्रदान की जाने वाली वित्तीय सहायता है। ब्याज में कुल तीन परसेंट की छूट मिलेगी। परियोजना की कुल लागत में नब्बे परसेंट तक ऋण किसी भी अनुसूचित बैंक, राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम द्वारा प्रदान किया जाएगा। अब पशुपालन क्षेत्र के बारे में देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले देखते हैं क्या आप जानते हैं, ये भी देख लेते हैं। भारत में श्वेत क्रांति के जनक पद्म विभूषण सम्मानित डॉक्टर वर्गीस कुरियन, ये याद रखिएगा। लोग कृषि के क्षेत्र में जैसे आप देखेंगे स्वामीनाथन को जानते हैं, तो वैसे ही श्वेत क्रांति यानी दूध क्रांति के लिए किसको जानते हैं? वर्गीस कुरियन को जानते हैं। उन्होंने भारत के, भारत को विश्व का सबसे बड़ा दूध उत्पादन देश बनाने के लिए ऑपरेशन फ्लड का नेतृत्व भी किया था। आपको पता है भारत में सबसे ज्यादा दूध उत्पादन भी होता है। अब पशुपालन राज्य सूची का एक विषय है, पता होना चाहिए आपको। बीसवीं पशुपालन जनगणना के अनुसार पशुपालन जनगणना 2012 की तुलना में कुल पशुधन में 4.8 परसेंट की वृद्धि हुई है। पशुपालन के प्रकार डेयरी फार्मिंग, गाय, भैंस, भेड़, बकरी जैसे दूधों डेयरी से जानवरों की देखभाल करना। फिर क्या है कुक्कुट पालन, इसमें कहता है पक्षियों का व्यावसायिक पालन और प्रजनन करना। फिर मछली पालन, फिर मधुमक्खी पालन आदि। बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी 2023 सर्वेक्षण यानी 2018-19 से 2022-23 के लिए प्रमुख बिंदुओं पर एक नजर। कमोडिटी ग्रोथ स्टेट और ये इतना ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें कितनी परसेंट वृद्धि हो रही है। समस्याएं आपको पता ही है, निम्न उत्पादन है, पशु आहार चारे की कमी है, पशु स्वस्थ कभी भी मर जाते हैं, इसमें आप जानते हैं। फिर पर्याप्त सहायता उपलब्ध नहीं होती, उस तरह का डॉक्टर नहीं है जो हर एक क्षेत्र गांव इलाके में जाके इलाज कर सके। फिर विपणन, प्रसंस्करण, मूल्य वर्धन की चीज़ों में परिवर्तन दिक्कत आती है। पशुपालन और पर्यावरण जो है वो भी एक संबंधित है। अब है राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अमेरिका ने भी कुछ साल पहले इसमें पेटेंट हल्दी पे वो दायर किया था, तो उसको लेकर सरकार, हिंदुस्तान की सरकार ने उस पर आपत्तिजनक, आपत्ति मतलब आपत्ति को दर्ज कराया था, तो वो पेटेंट उनका नहीं हो पाया था। तो देख लेते हैं राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के बारे में क्या है। हाल ही में भारत सरकार ने तेलंगाना में राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के गठन की सूचना जारी की थी। ये आ गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पूछेगा कि राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड कहाँ है, तो तेलंगाना में है, बहुत अच्छे से याद कर लीजिए।
राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के बारे में देख लेते हैं। इसे निम्नलिखित के लिए स्थापित किया गया है। हल्दी के बारे में जागरूकता और खपत बढ़ाना और निर्यात बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक नए बाजार का विकास करना। यह बोर्ड वाणिज्य मंत्रालय के अधीन काम करेगा। ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है, किसके अंतर्गत काम करेगा? वाणिज्य मंत्रालय के अधीन काम करेगा। राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की संरचना देखिए, अध्यक्ष केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त होगा। सचिव कौन होंगे? वो वाणिज्य मंत्रालय द्वारा नियुक्त होंगे। चार सदस्य होंगे। वाणिज्य, कृषि और आयुष मंत्रालय और औषधि विभाग का प्रतिनिधित्व करने के लिए चार सदस्य होंगे। अन्य सदस्य देखेंगे तो अनुसंधान में शामिल राष्ट्रीय या राज्य स्तरीय संस्थाओं के सदस्य, हल्दी की खेती में लगे किसान और निर्यातकों को प्रतिनिधि बनाया जाएगा। अब बोर्ड, बोर्ड के प्रमुख उद्देश्य क्या है? ये मूल्य बढ़ाना, हल्दी को वैश्विक, ये सब आप अपने से देख लीजिए, इसमें कोई इंपॉर्टेंट इतना नहीं है। अब है राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड के बारे में देखेंगे। National Bank of Agriculture and Rural Development यानी कि नाबार्ड के बारे में। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड ने सामाजिक प्र, सामाजिक प्रभाव बॉन्ड के माध्यम से एक हजार इकतालीस करोड़ रुपए को जुटाया है। सामाजिक प्रभावी बॉन्ड देख लेते क्या है। सामाजिक प्रभावी बॉन्ड एक प्रकार का वित्त पोषित तंत्र है। इसमें इसमें सरकारें सामाजिक नेतृत्व को पूर्व निर्धारित सेवाओं के वितरण हेतु भुगतान करने के लिए सामाजिक सेवा प्रदाताओं एवं निवेशकों के साथ समझौता करती है। पूरे पुणे जिले में पिंपरी चिंचवड नगर निगम के तहत ने भारत में पहले सामाजिक बॉन्ड, सामाजिक प्रभाव बॉन्ड के सह सृजन हेतु यूएनडीपी इंडिया के एक साथ समझौता विज्ञापन पे, पे हस्ताक्षर हुए थे। अब नाबार्ड के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। उत्पत्ति, नाबार्ड का गठन 1982 में वी विश्व, ये देखिए आ गया क्वेश्चन, 1982 में वी डॉक्टर विश्वरामन समिति की सिफारिश पर राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक 1981 के तहत किया गया था। इसमें निम्नलिखित संस्थाओं को सौंपा गया था। कृषि ऋण से संबंधित आरबीआई के कार्य, तत्कालीन कृषि पुनर्वित्त एवं विकास के पुनर्वित्त संबंधित कार्य हैं। मंत्रालय कौन कौन सा है? वित्त मंत्रालय की, हाँ। उसके बाद स्वामित्व किसका है? पूर्णतः भारत सरकार का है। विजन क्या है? ग्रामीण वृद्धि को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय विकास बैंक के का, और मिशन जो आप जानते हो वो जो लोगों को जोड़ना है। नाबार्ड के कार्य क्या है आपको ये पता है, ये आप देख सकते हैं। नाबार्ड द्वारा शुरू की गई पहले क्या है? प्रोत्साहन एवं विकास है, ये सब पहले हैं जो आप देख सकते हैं। उसके बाद है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के बारे में। हम्म, क्या है ये परिषद? हाल ही में नई दिल्ली में एक अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन का आयोजन कार और C G I A R gender impact platform के ने संयुक्त रूप से किया। इस सम्मेलन की थीम थी अनुसंधान के प्रभाव तक न्याय संगत और अनुकूल कृषि खाद्य प्रणाली की ओर। अब मंत्रालय देख, कृषि किसान मंत्रालय है, उत्पत्ति का इंपीरियल कृषि अनुसंधान परिषद के नाम से है, बस इसमें और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। अब ये वाला चैप्टर जो है खत्म हो गया है। अब नेक्स्ट चैप्टर हम कौन सा देखेंगे और देखेंगे खनन एवं उद्योग। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कहाँ कहाँ से कितने कितने मिनरल्स आ रहे, इस तरह के इसमें टॉपिक्स आएंगे। चलिए वीडियो समाप्त करते हैं, धन्यवाद।